हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। इस वीडियो में बात करेंगे NZ vs PAK Dream11 stats plus info, यानी कि न्यूजीलैंड का जो पाकिस्तान से मैच खेला जाएगा उसकी ग्रैंड लीग प्रेडिक्शन देखेंगे। स्मॉल लीग का वीडियो मैंने आपके लिए ऑलरेडी कर दिया, होपफुली वो आपने देख लिया होगा। यदि नहीं देखा आप ज़रूर देख ले, उसमें काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट स्टैट्स और कुछ डिफरेंशियल खिलाड़ी आपको बताए हैं जो आपको बहुत मदद करेंगे। लेकिन इस वीडियो में हम ग्रैंड लीग के लिहाज से कुछ प्लेयर देखेंगे और कुछ हमारी कॉम्बिनेशंस देखेंगे जिसको आप यूज़ कर सकते हो। मैंने कितनी ग्रैंड लीग जीती है ये आप में से बहुत लोग जानते हैं, कितनी फोरकास्ट फैमिली मेंबर्स ने क्रैक करी है बहुत लोग जानते हैं, लेकिन मैं आज आपको दिखा नहीं पाऊंगा क्योंकि आज मैच को केवल दो घंटे बचे हैं और मैं सीधा काम की बात करने वाला हूँ। हालांकि एक मैच ज़रूर मैं आपको जल्दी से दिखा देता हूँ, ये परसों का ही कबड्डी मैच है। मैंने आखिरी पाँच मिनट में आके टीम बनाई, अपने ब्रेन को ऐसे डेवलप कर रखा है कि फटाफट से आप भी आके अगर पाँच मिनट भी है ना टीम कॉम्बिनेशंस बनाओ और ग्रैंड लीग विन करो। अब आप एक चीज़ देख लो, ये फोर्टी फोर वाली लीग में मेरी I think ग्यारह टीम्स थी, ठीक है, इलेवन टीम्स। ये फोर्टी फोर इंटू इलेवन अगर मैं कर भी लेता हूँ, पाँच सौ से ऊपर तो नहीं बना, पाँच सौ से कम भी बना। और एक टीम भी अगर आपको सात हज़ार दिला रही है, आपका काम बन जाता है। भले ही बाकी टीम विन जोन में ना आए, हमेशा ये ध्यान रखें आपकी एक टीम इतनी अच्छी होनी चाहिए कि वो बाकी सब टीम्स का प्रॉफिट भी निकाल कर आपको दे दें, ठीक है। आप इस लीग में ले लो, इसमें मैंने बीस टीम डाली थी, पच्चीस इंटू बीस कितना हुआ, ठीक है, पचास, पाँच सौ, ठीक है, पाँच सौ हो गया। पाँच सौ अगर मैंने यहाँ पे रुपये लगाए हैं एक टीम से ही मुझे थ्री वन टू फाइव आ गया। बाकी क्या कर रहे हैं मुझे कोई परवाह नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ हमेशा याद रखो कि कोई टीम ख़राब जाती है तो भी आपको परेशान नहीं होना। हालांकि मेरी सिर्फ एक टीम थी जो विन जोन से बाहर थी, बट वो भी मैंने ऐसे बनाई थी टीम ट्वेंटी कि अगर मेरी बाकी टीम्स अच्छी नहीं जाएंगी तो ये एटलीस्ट टॉप पे आएगी। चलिए दोस्तों, तो सबसे पहले आपने टेलीग्राम में ज्वाइन कर लेना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा और टॉप के कमेंट में भी आपको टेलीग्राम का लिंक मिल रहा है, ज़रूर जुड़ जाएं हमारे cric11forecast में। दो लाख बाईस हज़ार से ऊपर लोग जुड़ चुके हैं। यदि आप उसमें नहीं आते, आप मोस्ट welcome हो हमारी फैमिली में। प्लीज़ वेरीफाइड चैनल है, ध्यान से आना, लिंक जो गिवन है उसी से आना। कोई पैसे मांगता है, फेक चैनल्स में आप घुसते हो तो वो आपके ऊपर उल्लू काट सकता है, इसीलिए प्लीज़ रिक्वेस्ट है, सिर्फ ऑफिशियल लिंक जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहाँ से है, सर्च करके ना आए। अब मैं विकेट कीपर की बात करता हूँ। Devon Conway, Mohammad Rizwan, Finn Allen, Harris. इनमें डिफरेंशियल सही से बताऊं तो देखो फिन एलन ही बन रहे हैं क्योंकि ये ओपनिंग पे हैं और इनको अच्छी लगती है फास्ट बॉलिंग खेलना। सो शदाब और नवाज अनलेस स्टार्ट में आ जाते हैं, फिन एलन आपको क्विक फायर थर्टी फोर्टी रन दे सकते हैं सिडनी के इस ग्राउंड पे जहां ज़्यादा स्विंग नहीं देखने को मिली शुरुआत में, ठीक है। सो फिन एलन आपके लिए काम कर सकते हैं डिफरेंशियल, इनको अपनी आप ग्रैंड लीग टीम में ज़रूर ट्राई करना। मोहम्मद हरीस से ज़्यादा इनको ट्राई करेंगे, लेकिन मोहम्मद हरीस करना है तो उनको भी कर सकते हो, लेकिन मैंने अपना नंबर वन यहाँ पे डिफरेंशियल फिन एलन को रखा है, ठीक है। बल्लेबाजी में दोस्तों आधुनिक ही विकल्प है, मुझे कोई बहुत ज़्यादा अच्छा विकल्प नहीं दिख रहा डिफरेंशियल। मे बी आप यहाँ पे जिनका रिकॉर्ड ऑस्ट्रेलिया में काफ़ी अच्छा इफ्तिकार अहमद को ट्राई कर सकते हो, बट सिलेक्शन इतना है कि इनको भी मैं अपने डिफरेंशियल में इंक्लूड नहीं कर पाऊंगा। सो फिन एलन के बाद जो मेरे मेन डिफरेंशियल बन रहे हैं यहाँ से, वो छुपा रुस्तम मोहम्मद नवाज। क्यों मोहम्मद नवाज अच्छे हैं, हमने कल स्मॉल लीग वीडियो में बात करी थी। मोहम्मद नवाज हमेशा राइट हैंड बल्लेबाज को बढ़िया बॉलिंग करते हैं।
अब यहाँ पे न्यूजीलैंड की टीम में सभी राइट हैंड बल्लेबाज है क्या? ऐसा नहीं है। टॉप ऑर्डर पे आपको डिवोन कॉनवे मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद नंबर छः पे आपको मिलेंगे जेम्स निशम, नंबर सात पे आपको मिलेंगे मिचेल सैंटनर जो लेफ्ट हैंडर हैं। लेकिन अगर पावर प्ले में छः ओवर में कॉनवे आउट हो जाते हैं तो सेवेंथ ओवर से लेके फिफ्टींथ ओवर तक आपको नवाज तीन से चार ओवर करते भी दिख सकते हैं, प्रोवाइडेड राइट हैंडर्स ही स्ट्राइक पर हैं, जैसे Williamson, Phillips, Finn Allen and even उनके बाद आने वाले डेरियल मिचेल, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपको नवाज एक डिफरेंशियल प्लेयर का विकल्प दे रहे हैं। लास्ट मैच में बल्लेबाजी में भी प्रमोट हो गए, क्यों? क्योंकि भाई लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स और लेग स्पिनर को ये तेज़ी से रन कर लेते हैं और न्यूजीलैंड के पास लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स ही है और लेग स्पिनर भी है in the form of Ish Sodhi. So Nawaz की आवाज़ जिसको आए आज आप ट्राई उनको करके जाएं, ठीक है। ये हो गए हमारे दूसरे विकल्प और अभी तक के पूरे मैच में मेरे फेवरेट विकल्प। Then मैं बॉलिंग पे आता हूँ दोस्तों। बॉलिंग में बहुत विकल्प है, तेज़ गेंदबाज में कोई कमी नहीं है, ठीक है। जो मुझे सबसे अच्छे डिफरेंशियल लग रहे हैं वो पाकिस्तान के दो तेज़ गेंदबाज हैं, यहाँ पे मोहम्मद वसीम और नासिम शाह। हालांकि इनको ओवर पूरे मिल रहे हैं, क्या ओवर इनको पूरे नहीं मिल रहे कुछ मैचेस से, लेकिन शाहीन शाह अफरीदी का हिट होने का कारण है जो इनको ओवर नहीं मिल रहे। हरिस रौफ ओवर कर जाते हैं, कुछ चार ओवर तो करेंगे ही वैसे हरिस रौफ और शाहीन। बाकी के जो बॉलर है उनमें मोहम्मद वसीम और नसीम शाह हैं। नसीम शाह का लोग ध्यान नहीं दे रहे, लेकिन इनको ओवर मिल रहे हैं दोस्तों, इनको एटलीस्ट तीन ओवर तो मिल रहे हैं। सो नसीम शाह को भी ट्राई कर सकते हो। मोहम्मद वसीम आपको सिक्स डाउन बल्लेबाजी भी देते हैं एंड इवन बढ़िया गेंदबाजी। सो ये चार आपके जो है मेरी तरफ से मेन डिफरेंशियल रहेंगे, ज़्यादा डिफरेंशियल मैंने नहीं बताए। इनको आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, लेकिन किस कॉम्बिनेशन में किसको, ये बात भी हम कर लेते हैं। देखो देखो कॉम्बिनेशन तो बहुत तरीके के होते हैं, लेकिन मैं स्टार्ट हमेशा एक बेसिक ओपनर प्लस फाइव से करता हूँ। आप किस टीम के ओपनर को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मान रहे हैं? मेरे हिसाब से देखो पाकिस्तान ने ओपनर प्लस फाइव बहुत बार किया है, चाहे इस वर्ल्ड कप में ऐसा नहीं हुआ, लेकिन क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। मैंने सबसे पहले रिजवान और बाबर को रखा, जो कि यहाँ पे पाकिस्तान के ओपनर्स हैं, यानी कि ओपनिंग पे आते हुए बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान को। साथ में दोस्तों मुझे चाहिए बॉलर पाकिस्तान से। अब वो बॉलिंग में शाहीन अफरीदी हैं, हारिस रौफ हैं, ठीक है, शदाब हैं और नवाज़ है। एक फास्ट बॉलर आप और ऐड कर सकते हो, चाहे वसीम चाहे नसीम शाह। मैंने फ़िलहाल नसीम शाह को ऐड कर लिया। सो बेसिकली अगर आप मेरी अब टीम देख रहे हो, मेरे पास पाकिस्तान के बोथ ओपनर्स आ गए हैं, ठीक है, और उनके बोथ ओपनर्स के अलावा मेरे पास फाइव बॉलर आ गए हैं। पीयूष भाई आप पास एक बॉलर की कमी है, मोहम्मद वसीम। बिल्कुल आप सबको नहीं ले पाओगे, एक को तो आपको ड्रॉप करना होगा। अगर आपको नवाज़ की जगह वसीम लेने हैं तो आप वो कॉम्बिनेशन भी कर सकते हो। अब इन सात खिलाड़ियों में मैं मान के चल रहा हूँ कि यार मुझे दोनों ओपनर पूरा टारगेट चेस दे रहे हैं। मान लो न्यूजीलैंड ने 160 किए, तो भाई मैं मान रहा हूँ कि पाकिस्तान मुझे दोनों ओपनर ही सारा टारगेट चेस करके दे रहे हैं। अगर ऐसा होता है मैच में तो आपकी टीम बेस्ट कैसे बनेगी? आपको उस केस में न्यूजीलैंड का कोई बॉलर नहीं चाहिए। आप ट्रेंट बोल्ट का सिलेक्शन मत देखो, आप टिम साउदी का सिलेक्शन मत देखो, आप लॉकी को मत लो, आप यहाँ पे सेंटनर को फिर भी ले सकते हो क्योंकि वो बल्ले से रन कर लेते हैं।
बट आप ऐसे प्लेयर लो जो आपको चार लगता है बेस्ट रन स्कोरिंग देंगे न्यूजीलैंड से, जो हो सकते हैं कॉनवे, टिक के खेलने वाले विलियमसन, ग्लेन फिलिप्स और यहाँ डेरियल मिचेल या फिर फिन एलन, जो आप चाहो, ठीक है, जो आप चाहो। चलो अभी हम फिन एलन ले लेते हैं, जो आप चाहो, इसमें कोई रोक टोक नहीं है। अभी हमने टॉप फोर ही कर लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप बदलाव कर लो, ये बेसिक आपको समझाने के लिए है। इसमें कप्तानी मैंने रिजवान को दे दी क्योंकि वो विकेट कीपिंग भी करते हैं, वाइस कैप्टनसी बाबर को, इनको आप रिवर्स भी कर सकते हो। सो अगर ऐसा टारगेट है 140, 150, 160 जितने का भी, अगर पाकिस्तान के दोनों ओपनर्स चेस कर लेते हैं उसको, मेरा काम बन जाएगा, दोनों ओपनर ही कैप्टन वाइस कैप्टन बनेंगे, अनलेस कोई बॉलर चार विकेट ले जाए, उस केस में फिर आप बॉलर को भी सीवीसी कर सकते हो। लेकिन आपके मन में आ रहा होगा ये भी तो हो सकता है कि ये पांचों ही जो प्लेयर हैं इनमें से कोई एक और विकेटलेस चले जाए। अगर वसीम को भी विकेट नहीं मिलती, कि ज़रूरी थोड़ी है बाकी सबको मिल जाएगी, क्या पता नवाज़ को भी ना मिले पीयूष भाई, बिल्कुल हो सकता है। उस केस में आप क्या करोगे, नवाज़ को हटा दो। आपको लग रहा है कि एक विकेट पाकिस्तान से जाएगी तो उस केस में अलग कॉम्बिनेशन रहेगा, लेकिन इस केस में मैं डेरियल मिचेल को ऐड कर लेता हूँ, क्योंकि मान लो अगर नवाज़ को सिर्फ चार एक चार पॉइंट ही मिले इकनॉमी के, तीन चार रन मिचेल के बहुत काम कर जाएंगे उस केस में हमारे लिए, इनके पॉइंट्स को क्रॉस कर देंगे। या मान लो कि नवाज़ को कोई पॉइंट नहीं मिला, दो ओवर मिले, उन्होंने पंद्रह रन खाए, विकेट ज़ीरो है, तो ज़ीरो पॉइंट मिले उनको, लेकिन मिचेल का उस केस में एक या दो रन भी हमारे लिए गेम चेंजर बन जाएगा ग्रैंड लीग के लिए। कॉम्बिनेशन कुछ वैसा ही रखेंगे। आपके मन में ये भी आ सकता है, आपको लग रहा है यार नहीं यार एक विकेट चले जाएगी पाकिस्तान की, ठीक है, एक विकेट अगर आपको लग रहा है ना चले जाएगी, फिर दोस्तों आपको वन डाउन पे आने वाले मोहम्मद हैरिस होंगे मोस्ट लाइकली उस केस में, ठीक है, हैरिस को रखना पड़ेगा और डेरियल मिचेल, बाबर, विलियमसन, इनमें से किसी को छोड़ना होगा। बाबर को तो नहीं छोड़ोगे ऐसे केस में, लेकिन जो प्लेयर आपको लग रहा है विकेट निकालेगा, मान लो लग रहा है सेंटनर, तो उनको आपने रख लिया। अब आपको लग रहा है सेंटनर को एक विकेट मिलेगी तभी तो मोहम्मद हैरिस आएंगे वन डाउन, लेकिन जिसकी विकेट मिलेगी उसको आप वाइस कैप्टन कर लो या फिर नॉर्मल रख लो। मुझे लग रहा है मान लो कि बाबर आउट होंगे तो मैंने कप्तानी रिजवान को ही दी, वाइस कैप्टनसी जो बॉलर आपको लग रहा है उसको रख लो। अगर आपको लग रहा है बाबर एंड में आउट होंगे, यानी अगर वन फोर्टी का टारगेट है, आपको लग रहा है बाबर एक सौ दस पे आके आउट हो रहे हैं, तो आप बाबर को भी हटा सकते हो, ठीक है, मतलब वाइस कैप्टन कर सकते हो। तो यहाँ मैं ऐसा कॉम्बिनेशन में कप्तानी रिजवान को देता और वाइस कैप्टनसी परहैप्स मैं हैरिस रऊफ को देता, ऐसे कॉम्बिनेशन में, या सेकंड विकल्प शदाब को, कुछ ऐसा कॉम्बिनेशन ये पाकिस्तान के फेवर में हम देख रहे थे, ठीक है। अब ये एक कॉम्बिनेशन है जो मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, लेकिन ये थोड़ा सा समझना पड़ेगा आपको, क्योंकि काफ़ी जो लोग रेगुलर वीडियो नहीं देखते उनको तो नहीं पता लगेगा। What is this combination? This is a combination जिसमें हमने रिवर्स कैप्टन किया है। रिवर्स कैप्टन के भी दोस्तों अलग अलग टाइप होते हैं, ठीक है, लेकिन ये वन ऑफ the जो एक कॉन्सेप्ट है काफ़ी चलता है। फॉर एग्जांपल आईपीएल में यही कॉम्बिनेशन मैंने यूज़ किया था बटलर और बुमराह का। बटलर ने उस मैच में मुझे I think सत्तर अस्सी रन दिए थे या इवन हंड्रेड दे दी थी, और बुमराह ने मुझे तीन विकेट दे दी थी सेम इनिंग्स में।
यानी कि शुरुआत में बटलर ने ओपनिंग पे आकर राजस्थान से बहुत रन किए, बुमराह को डेथ में विकेट मिली, तीन विकेट ले गए। ऐसा बहुत बार आपने देखा होगा कि एक अच्छी टीम की शुरुआत होती है, पहले पंद्रह ओवर में 120 पे ज़ीरो या 120 पे एक है, एंड में वो रन्स करने जाते हैं और डेथ बॉलर को विकेट दे जाते हैं। तो यदि ऐसा होता है, पाकिस्तान की चेजिंग के तो हमने देख लिया, पाकिस्तान की पहले बल्लेबाजी होती है, रिजवान अभी भी हिट हो रहे हैं, मान लेते हैं पाकिस्तान के 120 पे एक या दो है, अब उनको तेज़ रन चाहिए, वो डेथ बॉलर को मारने जाएंगे। रिजवान तब तक पचास साठ अगर कर चुके हैं, हो सकता है लॉकी दो से तीन विकेट आके डेथ में निकाल लें। यानी कि इसमें मैं डेथ बॉलर रखता हूँ या ओपनर रखता हूँ, वन डाउन का भी प्लेयर रख सकते हो, basically opener plus death bowler combination है, ठीक है। सेम इनिंग्स में परफॉर्मेंस मुझे चाहिए, समझ रहे हो। रिजवान जिस इनिंग्स में पचास आठ करेंगे उसी इनिंग्स में लॉकी फर्गसन आके दो तीन विकेट निकालेंगे। ये अगर होता है, ऐसे सोच रखने वाले कम लोग होते हैं। पीयूष भाई यही अगर हमें न्यूजीलैंड के फेवर में करना हो तो बहुत आसान है दोस्तों। न्यूजीलैंड के लिए डीवॉन कॉनवे के साथ आप पाकिस्तान के डेथ बॉलर को रखो, हैरिस रॉफ को रखो, है ना कॉम्बिनेशन मस्त। ये भी आप कर सकते हो, न्यूजीलैंड से कॉनवे रख के हैरिस रॉफ। ये एक्चुअली मैं करने वाला हूँ, ठीक है, करने वाला हूँ। क्या करने वाले हो पीयूष भाई आज, क्या करने वाले हो? अरे ये कॉम्बिनेशन करने वाला हूँ। दोस्तों जिन्होंने कल मेरे साथ मैचअप्स देखे हैं, दो प्लेयर का नाम पाकिस्तान न्यूजीलैंड से रिपीट हो रहा था, दो प्लेयर यानी एक एक प्लेयर का नाम दोनों टीम से। तो वो प्लेयर्स थे, एक तो टिम साउदी, बहुत ज़्यादा नाम आ रहा था, और दूसरे हरीस रॉफ, इनका नाम आ रहा था। इनको मैंने सीवीसी दिया। रिजवान का सिर्फ एक अच्छा नॉक आया है अभी तक न्यूजीलैंड के सामने, उनको मैंने ड्रॉप करके रिस्क ली। लेकिन दोनों टीम के तीन मैंने मेन गेंदबाज रखे हैं, Shaheen, Naseem Shah, Haris Rauf, Southee Boult Ferguson New Zealand से, और शदाब को ऑलराउंडर में रखा है। विकेट्स या लोअर स्कोरिंग मैचेस में जो बल्लेबाज अच्छा करते हैं ज़्यादातर, जैसे बाबर, विलियमसन और मसूद, टेक्निकली साउंड बैट्समैन, तीनों टेस्ट फॉर्मेट के अच्छे प्लेयर्स आते हैं, ठीक है। इन तीनों को मैंने रखा है। और यहाँ पर यही कॉम्बिनेशन एक बहुत रिस्की कॉम्बिनेशन है क्योंकि लोग इसको कम रखेंगे, लेकिन अगर आप टी ट्वेंटी खेल रहे हो कई बार आपको ऐसा ही कॉम्बिनेशन जो रिस्की है बहुत लोगों से आगे लेके चलेगा। 49 के जीरो से अगर आप डरते हो तो भाई आप डरते रहोगे। मैंने आपको वो बात करने की कोशिश करी, यह वीडियो उनके लिए नहीं है जो 49 से 49 जीतना चाहते हैं, वो तो आप स्मॉल लीग की टीम लगाओ 49 से 60 आ जाएगा, 50 आ जाएगा, ठीक है। लेकिन ऐसे कॉम्बिनेशन में अगर आपको 49 का ज़ीरो भी मिल रहा है, अगर एक टीम से 49 का 500 आ जाता है, आपका काम हो जाता है। और वैसा ही कुछ कोशिश मेरी रहती है ऐसी वीडियो में। दोस्तों एक बेहद ही रिस्की कॉम्बिनेशन मैंने बनाया है, इसको आप कह सकते हो ये तो भाई बहुत चांस रखता है 49 का ज़ीरो लेके आए। क्यों भाई ये रिस्की कॉम्बिनेशन है? शाहीन शाह अफरीदी को सीधा कैप्टन किया, लेकिन ये डालते हैं पहला और तीसरा ओवर, जिस वजह से न्यूजीलैंड के दोनों ओपनर ड्रॉप हैं। कॉनवे भी नहीं है और ना ही आपको फिन एलन दिखेंगे, ना ही विलियमसन दिखेंगे। टॉप थ्री न्यूजीलैंड का मुझे फेल होता दिख रहा है। अगर वो फेल होता है तभी तो मिचेल फिलिप्स हिट होंगे बल्ले से। इनको आप यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन सी भी दे सकते हो। मैंने इनसे तीस चालीस रन की नॉक मांगी है, थोड़ा सपोर्ट सेंटनर से मांगा है, लेकिन मैंने विकेट्स मांगी है शाहीन अफरीदी से और मोहम्मद नवाज से, ठीक है। क्योंकि ये दोनों अगर जमते हैं तो नवाज को ओवर भी मिलेंगे और अंत में अगर यही विकेट नवाज को मिल जाए तो बहुत फ़ायदा हो जाएगा। फॉर एग्जांपल इवन विलियमसन की विकेट भी जा सकती है, इवन फिन एलन की जा सकती है, क्योंकि राइट हैंडर्स हैं नवाज के आगे।
शाहीन शाह अफरीदी को एक दो विकेट स्टार्ट में लेने होंगे, बाकी नवाज अगर काम कर जाएं डिफरेंशियल टीम बन सकती है। ये बहुत ज़्यादा रिस्की है, प्लीज़ जिसको 49 का जीरो का डर है ये टीम मत लगाना, ठीक है। ये कॉम्बिनेशन मैं बस आपको समझाना चाह रहा था कि कितना रिस्क मैं लेता हूँ कई बार, क्योंकि भाई यही रिस्क आपको ग्रैंड लीग जिताएगी। सोच विचार से टीम बनाओ, रिस्क लो लेकिन लॉजिकल रहो कि अगर आपका जो लॉजिक है ना दिमाग में, जो आपको लग रहा है मैच में होगा वो होता है ना, तो उससे बेहतर टीम कोई ना बना सके आपसे बेहतर, ठीक है। ऐसे कॉम्बिनेशन बेसिकली मैंने आपको ओपनर प्लस फाइव दिखाया। ओपनर प्लस फाइव आपका ऐसा होना चाहिए कि बाकियों को बीट करे, ऐसा सोच आपको रखना है, ठीक है। कुछ हटके एक आधा प्लेयर कर लो, मान लो ये पांच बॉलर हैं, इनमें से किस प्लेयर को आप लीव करते हो ओपनर प्लस फाइव में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। शाहीन को रिस्क लेके लीव कर सकते हो, ऐसे ही हैरिस रॉफ को रिस्क लेना ज़्यादा ही हो जाएगा क्योंकि वो डेथ बॉलर हैं, बट फिर भी more the risk more the chance कि आप जनरेशन्स को बीट करो, लोगों को बीट करो, ठीक है। तो ज़्यादा लंबी आज वीडियो करेंगे नहीं, कुछ कॉन्सेप्ट्स हमने देखे। फॉल्स वन आपको पता ही है, अगर नहीं पता आपने मेरी पुरानी वीडियोस नहीं देखी, ये मेरा फेवरेट कॉम्बिनेशन है। मैं कोशिश करूंगा नेक्स्ट वीडियो में जो इंडिया की है ग्रैंड लीग वीडियो करूं, इंडिया इंग्लैंड के मैच में I am not so sure कर पाऊंगा कि नहीं, बट अगर करता हूं उसमें मैं फॉल्स वन ज़रूर बताऊंगा। तो लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का मिल जाएगा, ज़रूर जुड़ जाएँ, टॉप के कमेंट से आप जुड़ जाएँ और हमारे यहाँ पे सब्सक्राइब करके रखिए दोस्तों। टेलीग्राम में तो जुड़ना ही है लिंक से, लेकिन सब्सक्राइब करना भी इंपॉर्टेंट है, बेल आइकन प्रेस करना भी इंपॉर्टेंट है। चलिए अगली वीडियो में मिलता हूँ आपको।